बीस साल, तीस साल में अगर आप देखेंगे तो महँगाई बहुत तेजी से बढ़ी है, लेकिन ये जो डेफिनेशन है middle class की वो चेंज नहीं हुई है, number one. Number two, middle class की इनकम इतनी नहीं बढ़ी है, लो क्लास की इनकम तो बढ़ गई है। जहाँ आज से बीस साल पीछे आप चले जाओ तो एक मेड अगर आपके घर में जो काम करती है उसको आप पैसे देते थे मान लो हजार रुपए, डेढ़ हजार रुपए, वो बढ़ करके आज हो गया चार हजार रुपए, अगर वो दो तीन घंटे के लिए काम कर रही है तो। और आप मानो अगर वो चार घर में काम कर रही है तो उसके महीने की इनकम हो गई सोलह हजार रुपए, और उसका हस्बैंड भी मान लेते हैं कुछ ना कुछ अर्न कर रहा होगा, तो वो लोग कमा रहे हैं महीने का तीस से चालीस हजार रुपए। तो क्या वो लो क्लास है? और आप कितना कमा रहे हैं जो अपने आप को middle class कह रहे हैं? ये अपने आप में बहुत बड़ा क्वेश्चन है। तो middle class की एक्चुअल में डेफिनेशन क्या है ये समझना पड़ेगा हमको, और ये आपकी लाइफ की सारी की सारी प्रॉब्लम्स की जड़ है। ये जो क्वेश्चन आपने पूछा ना, जब तक आप ये नहीं समझेंगे कि middle class का मतलब क्या, तब तक अपनी इन प्रॉब्लम्स के सॉल्यूशन नहीं निकाल सकते। ये कैश फ्लो कभी मैनेज हो ही नहीं सकता। आपको लाख रुपए महीने का भी मिल जाएगा तब भी नहीं हो सकता, जब तक हम ये बारीकी से नहीं समझ लेंगे इन फंडों को। ग्लोबली एक ऐसा सेंसस है जो कहता है कि लो इनकम का मतलब जो दिन का छह सौ रुपए से कम कमा रहे हैं वो लो इनकम, छह सौ से बारह सौ कमा रहे हैं वो मिडिल इनकम। तो अगर इंडिया की बात करी जाए तो यहां पर कहते हैं कि सिर्फ दो परसेंट लोग हैं जो एक्चुअल में middle class है। और अगर आज की डेट में हम रियलिटी को देखें, जिस तेजी से महँगाई बढ़ी है, जिस तेजी से स्कूल की फीस बढ़ रही है आज की डेट में, जो एक रियल प्रॉब्लम है जो हम सब फेस कर रहे हैं, और कुछ चीजें ऐसी हैं जो इन्फ्लेशन का डेटा आता है हमारे पास में, उससे भी ज्यादा तेजी से महँगी हो रही है। मतलब इन्फ्लेशन का डेटा अगर कह रहा है छह सात परसेंट, तो एक्चुअल में अगर आप देखोगे कोई चीज जो आज से तीन चार साल पहले एक्स अमाउंट की थी, आज वो डबल तक हो गई है। तो इसका मतलब वो उससे भी तेज बढ़ रही है रियलिटी में, जितना कि पेपर के ऊपर वो डेटा आ रहा है, और इनकम इतनी तो नहीं बढ़ रही है। तो middle class को अगर हमको डिफाइन करना हो तो वो ये हो सकता है कि जिसकी इनकम, अगर मैं कंजर्वेटिव होकर के चलूं, वैसे इससे ऊपर होना चाहिए, बट अगर मैं कंजर्वेटिव कैलकुलेशंस भी लेकर के चलूं, चालीस हजार रुपए महीना, यानी मोटा मोटा साल का चार लाख अस्सी हजार रुपए, तो कह सकते हैं कि आप middle class में हैं। तो अगर आपके घर में आप कमाते हो लेकिन आपकी वाइफ नहीं कमाती है, आपके बच्चे ऑब्वियसली नहीं कमाते हैं, तो अगर आपकी इनकम है लाख रुपए महीना, तो हाउस होल्ड।